नमस्कार मैं आसे स्पाठाक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में आप सभी जो बच्चे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करने और वीडियो को जादे से जादे सेर करिए UPPSC के जो LT grade की vacancy है जो काफी दिनों से एक तरह से बोला जाए लटकी हुई थी इसका कारण ये था कि इसमें जो समकच आहारता है उसकर लेकर काफी विवाद था क्योंकि इससे पहले जब 2018 में ये भरती आई थी LT grade की तो उसमें काफी आहारता के चलते कुछ cases हुए थे समकच जो आहारता होती है तो उस पर अब clearance हो चुका है और आयोक को जो ये समकच आहारता से related जो issue था वो भेज दिया गया है तो आज देखते हैं कि क्या कब ये आने की संभावना है LT grade और कितने post आने की संभावना है तो जो लोग भी LT grade के लिए तयारी कर रहे थे वो फिर से एक इसी वज़े से नहीं निकल लाँ था क्योंकि में था सैचिक आहारता जो आपका विवादित था समकच वाला वो आप फाइनल हो चुका है जैसे अगर हम आपको ये दिख रहा होगा ये paper cutting आपको ये थोड़ा सा मैं brightness कम कर दो तो आपको दिख रहा होगा चले यहां देखे क्या बोला गया है कि प्रदेश में 2322 राज की विद्ध्यालों में प्रवक्ता और साहय का ध्यापक एल्टी ग्रेट सिक्षों की भरती के लिए सैचिक आहारता को लेकर इस्तिती साफ हो गई है कमेटी ने विशेवार पदो पर चैन के लिए निर्धारित सैचिक आहारता और समकच आहारता इसी पर जादे भी बात था कि थी कौन समकच होगा विचार में मर्स करते हुए अपनी रिपोर्ट सासन को भेज़ दी है सासन की मंजूरी मिलने के बाद उत्तर प्रदेश लोग से वायोग सिक्षभरती की प्रक्रिया सुरू कर देगा अब यह गौवर्मेंट को चली गई है और जैसे इसमें मंजूर मिल जाएगी और तुरंत आपका क्या करेगा इसका जो है नोटिफिकेशन निकाल देगा बोला गया है कि राजकी विद्धाले में सहाय का ध्यापक के लिए 10,768 वेकेंसी कब आई थी 2018 में आई थी जिसमें से बोला गया कि पद मतलब एक तरह से बिग्यापन आया था जिस 12,000 पद आपके बच गये थे इस समय राजकी विद्धाले में सहाय का ध्यापक के स्विक्रित 19,300 पदों में से 6,365 प्रवक्ता के हैं और 94,300 स्विक्रित पदों में से 49,57 पोस्ट आपके किसके पद खाली हैं लोक सेवा आयोब को रिक्त पदों की सूचना मिलने के भेजा चा चुका हैं लोक सिवायो को कि इतने पोस्ट खाली हैं उसके बाद भी नोटिफिकेशन नहीं निकला तो उसका बस एक ही कारण था वो था कि सिच्छा भरती की प्रक्रिया शुरू नहीं हो पाई थी इसके मद्दे नजर सासन ने कमिटी गठित की थी जिसमें कि दो अधिकारी वरानसी ग्यान प्रकास को सदस से बनाया गया था मतब इसमें बोला गया जो लोग यहां पर यह नेड़े लिये हैं एक तरह से रिपोर्ट अपनी पेस किये हैं आहरता पर यह आपको सासन को भेज दी गई है अब यह जल्द ही सासन का बस उस पर मोहर लग सकते हैं यह लोग से वा आयोग को चला जाएगा सचिक आहरता और उसके संकच और यह नोटिफिकेशन लोग से वा आयोग निकाल देगा क्यूंकि उसके पास रित्पदों की संख्या औरेडी पहुंच चुकी है तो यह कहीं नहीं हम देख सकते हैं कि यह वेकेंसी आपको यह वेकेंसी हो सकता देखने को क्यूंकि इसकी आधी प्रक्रिया पूरी हो चुकी है बस सेचिक आहरता का जो संकच वाला है उसे फाइनल होने के बाद मतलब मुहर लगना है फाइनल तो हो चुका है बस उसके बाद से लोग से वा इसका नोटिफिकेशन निकाल देगा तो पूरी कोसिस करेगी कि जो भी आपके विशय हो और जो GS वाला संभाग है उस पे पहले से ही टीम कोर्स चला रही है उस वो कोर्स आलरेडी पूरा हो चुका है तो हम फिर से जैसे ही आपका नोटिफिकेशन आएगा तो उसको लेकर जो भी सब्जेक्ट हमारे होंगे वो सब कि आपको नोटिफिकेशन जो भी होगा सिच्छक भरती से रिलेटेड वो समय समय पर मिलता रहे तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा ले रहा हूं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद